हालो स्टुदेंट्स वेल्कम तु माई चैनल आज हम लोग क्लास 10 का चिप्टर 11 कंस्ट्रिक्शन की एक्सरसाइज 11.2 करेंगे कोशें नमबर 4 draw a pair of tangents with circle of radius 5 cm which are inclined to each other at an angle of 60 degree ठीक है एक rough diagram बनाएंगे हमें 5 cm के radius का हमें एक triangle बनाना है ठीक है और उस पर 2 tangents बनानी है यह 5 cm है इसको O ले लिए A, P, Q ठीक है और यह angle 60 degree है right which are inclined to each other at the angle of 60 degree ठीक है अब हम कैसे बनाएं यह 5 cm है हमें पता होता है कि यह 90 degree होता है जो tangent होती है वो radius के साथ 90 degree angle बनाती है ठीक है तो यह angle हम निकाल लेंगे angle O plus angle P plus angle A plus angle Q is equal to 360 degree ठीक है क्योंकि quadrilateral angle अब हमें फाइंड करना है this is 90 plus 60 plus 90 that is equal to 360 then angle O is equal to 360 minus 90 plus 90 180 plus 60 तो यह आगया 240 मतलब कि यह आगया 120 degree angle O तो यह हमें 120 degree का बनाना है अब हम construction स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम 5 cm radius का circle बनाएंगे पिके पिके सबसे प्याइंगे आएंगे पिके कि थोड़ा मुझे बोर्ट पे बिकॉज यह बहुत ज़्यादा स्लिप्री है इसलिए थोड़ी प्रॉब्लम होती है कंस्ट्रिक्शन करने में ठीक है नो अब हमने क्या करना है यह एंगल हमने यहाँ पर यह हमने ले लिया ओ सेंटर हो गया यह ठीक है और यहाँ पर 120 डिगरी का एंगल बनाना है यहाँ पर इस लाइन पर इसको ले लिया हमने क्यू पॉइंट ठीक है 120 डिग्री के एंगल के लिए हम कमपस से एक आर्क लगाएंगे इस पर ये ठीक है then 60 and this 120 ठीक है इसको हम जॉइन कर देंगे यह हमारा पी पॉइंट आ गया ठीक है अब यहां पर हम क्यूपर 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे क्यूपर 60 120 एक आर्क उपर एक इधर से आर्क सिमिलर्ली हम पी पर भी करेंगे यही काम 60 डिग्री 120 then 120 का हाफ ध्यान से करिएगा और अब इसको हम क्यूपर से जॉइन कर देंगे सिमिलर्ली हम इसको पी से जॉइन करेंगे यह जो आजाएगा यह हमारा A पोइंट आजाएगा PA and PQR required tangents देखो यह 120 डिग्री बन गया यह 90 डिग्री बन गया यह 90 डिग्री बन गया 360 ठीक है then angle A is equal to 360 minus 300 60 डिग्री आ गया ठीक है इस तरीके से हम इसकी कंस्टिक्शन करेंगे ठीक है करेंगे